Won't let you go. I need you by my side.
So hello friends, welcome back in another learning video. इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं बैंक निफ्टी और निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी की एनालिसिस। जैसा कि आज थी बैंक निफ्टी की एक्सपायरी, तो उसको डिस्कस करेंगे कि आज कैसा एक्सपायरी रही हमारी, और डिस्कस करेंगे कल बैंक निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी है तो कल कैसा परफॉर्मेंस हो सकता है निफ्टी फिफ्टी के अंदर, उसकी भी TechnicalAnalysis यहाँ पे डिस्कस करेंगे हम। तो पहले देखते हैं कि यहाँ पे बैंक निफ्टी ने आज कैसा परफॉर्मेंस दिया और कल के लिए क्या लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। तो देखिए मार्केट के अंदर क्या देखने को मिला, जो हमने आज के लेवल्स दे रखे थे यहाँ पे, कहीं ना कहीं मार्केट सेल होगा तो कहीं ना कहीं यहाँ पे 47,000 के लेवल के तक आएगा, ये चीज़ हमने डिस्कस करी हुई थी। और देखिए मार्केट ने क्या किया, इस लेवल पर आई और यहाँ से एक अच्छी खासी बाइंग पोजीशन देखने को मिली और अच्छा खासा मार्केट ने यहाँ से रिकवरी करी। उसके बाद पूरा का पूरा रेंज बाउंड था, कह नहीं सकते कि यहाँ पे डायरेक्शनल मूवमेंट बिल्कुल भी नहीं थी, लेकिन जिन्होंने यहाँ पे अच्छी खासी बाइंग पोजीशन बनाई थी उनको एक अपसाइड के लिए यहाँ पर प्रॉफिट मिला ही होगा। तो डिस्कस करते हैं यहाँ पे पहले कि क्या आज हमें जीरो टू हीरो ट्रेड्स के अंदर किस तरीके से मूवमेंट देखने को मिला। देखिए जो जीरो टू हीरो ट्रेड्स होती हैं, जो ओ टी एम ट्रेड्स होती हैं और जो इन द मनी की ट्रेड्स होती हैं, उनमें बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। मार्केट जब लास्ट में मूवमेंट करता है तो ओ टी एम वाली ट्रेड हो या फिर I T M की ट्रेड्स हो या फिर एट द मनी की ट्रेड्स हो, सभी में मूवमेंट आता है। लेकिन जब स्टार्टिंग से हम बात करें कि यहाँ से जो ओ टी एम की ट्रेड्स थी वो यहाँ पर जाने के बाद बिल्कुल भी डिफरेंस नज़र आता है कि ओवरऑल डायरेक्शन पता नहीं चल पाती कि किस तरीके से मूवमेंट उसके अंदर हो रही थी ओवरऑल। क्योंकि देखिए अगर मैं बात करूँ तो हाई जाने के बाद जो ओ टी एम की ट्रेड्स थी वो डीके ज़्यादा कर रही थी यहाँ पे, उसके बाद पुट साइड का थोड़ा बहुत मूवमेंट जो था उसके अंदर एक अच्छी खासी हमें एक पुट साइड का मूवमेंट देखने को मिला था, जो इसके अंदर जो पुट साइड की ए टी एम ट्रेड्स थी और जो इन द मनी की ट्रेड्स थी उनके अंदर मूवमेंट बहुत अच्छा हो रहा था। और यहाँ पे जो ओ टी एम की ट्रेड्स थी बहुत ज़्यादा डीके कर रही थी। तो लास्ट में अगर मैं बात करूँ तो बहुत अच्छा खासा हमें एक ओ टी एम ट्रेड्स के अंदर भी अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला। आप ऑप्शन चेन के अंदर देख सकते हो कि ओ टी एम ट्रेड्स क्या होती हैं, I T M क्या होता है, इन द मनी ट्रेड्स क्या होती हैं यानी कि I T M. तो डिस्कस करेंगे यहाँ पे कि आज यहाँ पे मार्केट ने क्लोजिंग दी है, कल का व्यू क्या हो सकता है। तो सिंपल देखिए यहाँ से हमने एक ट्रेड लाइन ड्रॉ करूँगा मैं यहाँ पे, और आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि कहीं ना कहीं एक अच्छी खासी यहाँ पे ट्रेड लाइन ड्रॉ हो सकती है, क्योंकि मार्केट देखिए कितनी बार रिजेक्शन दिया है इस लाइन पे। देखिए एक बार रिजेक्शन दिया है मार्केट ने, सेलिंग हुई है, दो बार रिजेक्शन दिया है, सेलिंग हुई है, तीसरी बार रिजेक्शन दिया है, सेलिंग हुई है, और फिर से यहाँ पे मार्केट आएगा तो सेलिंग हो सकती है। इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, क्योंकि मार्केट के अंदर अभी लगातार एक डाउन साइड के लिए मूवमेंट हो रहा है और कहीं ना कहीं ये जो गैप बचा हुआ है उसको मार्केट फिल करेगा, और इस लेवल के बाद ही यहाँ पे डिसाइड होगा कि मार्केट ओवरऑल किस तरह मूवमेंट कर सकता है। यानी कि कल का जो मेरा व्यू है यहाँ से एक पॉजिटिव ये हो सकता है कि कहीं ना कहीं मार्केट हो सकता है कि यहीं से सेलिंग स्टार्ट हो जाए, लेकिन व्यू यही है कि मार्केट कहीं ना कहीं इस लेवल के आसपास अगर रुकेगा तो एक अच्छा खासा मूवमेंट डाउन साइड के लिए देखने को मिलेगा। इस लेवल के आसपास हमें सेलिंग देखने को मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि अगर बात करूँ निफ्टी फिफ्टी का, का चार्ट और बैंक निफ्टी का चार्ट, बहुत यहाँ पे सिमिलर चल रहे हैं फिलहाल अभी यहाँ पे। लास्ट में अगर बात करूँ निफ्टी फिफ्टी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग दिखा है, लेकिन उसके अंदर भी डिस्कस करेंगे यहाँ पे कैसा परफॉर्मेंस हो सकता है। लेकिन कल के लिए मैं बात करूँ निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर तो यही है कि मार्केट के अंदर देखेंगे, वेट करेंगे, अगर मार्केट ओपन होता है 47,460 के लेवल के अराउंड। तो यहाँ से हमें एक सेल पोजीशन करेंगे। अगर गैप अप में होता है, देखिए 47,490 के ऊपर अगर ओपन होता है तो हम अच्छा खासा एक बाइंग पोजीशन लेके बाइंग पोजीशन लेके यहाँ से निकल जाएंगे। लेकिन अगर मार्केट इस लेवल के बिलो ही ओपन होता है, इस ट्रेड लाइन के अंदर ही ओपन होता है, तो सिंपल यहाँ से हम सेल करेंगे। सेल करने के बाद हमारा टारगेट फर्स्ट क्या होगा, 47,070 के लेवल के अराउंड, ये मेरा फर्स्ट लेवल होगा। इस सेलिंग के बाद अगर मैं बात करूँ, देखिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये Support है। एक बार रिजेक्शन मिला है, दो बार रिजेक्शन मिला है, तीन बार रिजेक्शन मिला है। अगर इस बार मार्केट ने इस लेवल को ब्रेकडाउन किया तो फाइनली आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम के साथ 46,500 का एक दूसरा इंपॉर्टेंट लेवल देखने को मिल सकता है डाउन साइड के लिए। और तीसरा लेवल की बात करें तो तीसरा बहुत ही बड़ा आपको लेवल देखने को मिल सकता है यहाँ पे, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आपको 45,000 का लेवल देखने को मिल सकता है। ये जो लेवल है इंपॉर्टेंट लेवल है, यानी कि 46,500 का लेवल जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस लेवल के ऊपर हमें बाइंग जोन यहाँ से क्रिएट हो सकती है, तो मार्केट हो सकता है कि यहाँ से एक बाउंस बैक करे। अगर मार्केट यहाँ से रिवर्सल नहीं देता एक कॉल साइड के लिए, इस, इस पुट साइड के मूवमेंट में अगर यहाँ से रिवर्सल नहीं मिलता कॉल साइड के लिए, तो कहीं ना कहीं हमें इस लेवल से मिल सकता है, यानी कि 46,500 का लेवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। कल की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे व्यू क्रिएट कर देता हूँ, इस तरीके से मूवमेंट हो सकती है कल, और इस लेवल के आसपास से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है दो जगह से। जैसे ही मार्केट स्ट्रेट लाइन को ब्रेकआउट करेगा, हम अच्छा खासा एक कॉल पोजीशन बनाएंगे, और जब भी मार्केट इस लेवल के आसपास आएगा वहाँ से हम पुट की पोजीशन बनाएंगे, और यहाँ से अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेकआउट करेगा तो हम अच्छी खासी एक बाइंग अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिल सकती है, अच्छा खासा मोमेंटम मिल सकता है कॉल साइड के लिए, क्योंकि फाइनली मार्केट ने काफ़ी अच्छे खासे Support पे क्लोजिंग दी है। और ये जो, जो लेवल आपको देखने को मिल रहा है, ये सारे के सारे एक बाइंग जोन है। देख सकते हो कि यहाँ पे जितनी बार मार्केट आया हुआ है एक अच्छी खासी अप साइड के लिए मूवमेंट किया हुआ है, लेकिन फिलहाल अभी जो एक डाउन साइड के लिए मूवमेंट हो रही है यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बायर्स नहीं है, लेकिन इस जो लेवल पे है यहाँ पे 46,500 के लेवल के अराउंड यहाँ पर बायर्स हैं। तो कहीं ना कहीं अगर यहाँ इस लेवल के आसपास से सेलिंग होती है तो हम वेट करेंगे इस Support का फर्स्ट लेवल के आसपास 47,070 के अराउंड। इस लेवल को भी ब्रेक डाउन करेगा तो डायरेक्ट आपको 46,500 का लेवल देखने को मिलेगा, और इस लेवल के आसपास से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है। ये रहा मेरा पुट साइड का और कल का व्यू यहाँ पे बैंक निफ्टी का, और मैं यहाँ जिससे डिस्कस करूँगा निफ्टी 50 के अंदर कि किस तरीके से मूवमेंट हो रही है। तो देखिए कहीं ना कहीं आपको एक इरेगुलर चार्ट पैटर्न यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, लेकिन यहाँ पे इरेगुलर के अंदर भी हम कुछ यहाँ पे रेगुलेटरी दिखाएंगे, कुछ चार्ट पैटर्न्स ड्रॉ करेंगे जो आपको लगेगा कि हाँ यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है, ये चार्ट पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। तो उसके लिए पहले तो यहाँ पर मैं एक इंपॉर्टेंट Support ड्रॉ करूँगा जो कि मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये देखिए ये चार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये Support बहुत, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मार्केट ने एक दो तीन चार, चार बार रिजेक्शन दिया है और फाइनली एक अपसाइड के लिए मूवमेंट किया है। लेकिन देखिए जितनी बार भी इस लेवल पे आई है यहाँ से हमें एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिली है।
इसका रीज़न क्या था? देखिए यहाँ पे चलेंगे, हमने आपको बताया था कल की वीडियो के अंदर भी हमें एक लिक्विडिटी स्विंग का एक हमने इंडिकेटर बताया था। इससे हमें पता चलेगा कि मार्केट के अंदर बायर्स किस लेवल पे हैं और सेलर्स किस लेवल पे हैं। तो देखिए इस लेवल के आसपास 56 मिलियन से ज़्यादा यहाँ पे ट्रेडर्स बैठे हुए हैं। इस लेवल पे पे बायर्स बैठे हुए हैं इस लेवल पे बाई करने के लिए निफ्टी फिफ्टी को, यानी कि forty one thousand twenty one thousand four hundred eighty ninety के अराउंड यहाँ पर बैठे हुए थे बायर्स। अच्छी खासी सेलिंग हुई यहाँ पे, बायर्स ने बाई किया और अच्छे खासे मार्केट को ऊपर लेके गए, ऊपर लेके गए और इस लेवल पर क्लोजिंग दी है। और यहाँ से मैं अगर आपको एक चीज़ दिखाऊं तो क्या देखने को मिल रहा है कि सेलिंग जोन इस लेवल पे था और इस लेवल के आसपास ही एक Resistance जोन भी है। देखिए इस लेवल के आसपास एक Resistance जोन भी है, पूरा का पूरा ये Resistance जोन है। देखिए साइडवेज था, Resistance जोन है, साइडवेज था, Resistance जोन है। तो कहीं ना कहीं मार्केट फिर से एक इस लेवल के आसपास से सेलिंग हो सकती है। उसका रीज़न क्या है? देखिए उसका रीज़न ये है कि मार्केट के अंदर एक स्लो बनता हुआ नज़र आ रहा है और मार्केट ने एक बार रिजेक्शन दिया है और फिर से कहीं ना कहीं इस लेवल के आसपास से, यानी कि 41,650 के लेवल के आसपास से 50 के 645 के लेवल के आसपास से हमें फिर से एक सेलिंग करता हुआ मार्केट नज़र आ सकता है, क्योंकि अभी बैंक निफ्टी वहाँ पर सेलिंग की पोजीशन पे है। थोड़ा सा अप जाने के बाद सेलिंग आएगी और यहाँ पर भी सेलिंग देखने को मिल सकती है कि दोनों चार्ट्स के अंदर हमें अच्छी खासी एक सेलिंग जोन देखने को मिल सकता है इस लेवल के आसपास। अगर मैं थोड़ा सा डीप चलूँ 15 मिनट टाइम फ्रेम के अंदर तो आपको दिखेगा कि कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं इस लेवल के आसपास से हमें सेलिंग देखने को मिल सकता है, क्योंकि ब्रेकआउट नहीं मिला था, ब्रेकआउट नहीं मिला था, सेलिंग हुई थी और फिर से उसी लेवल के आसपास आ गया है। तो अगर यहाँ से ब्रेकडाउन देखने को मिलता है तो पहला लेवल आपको देखने को मिलेगा 21,560 का, एग्जैक्ट आपको 100 पॉइंट्स का मूवमेंट देखने को मिलेगा। उसके बाद दूसरा लेवल forty one, twenty one thousand five hundred का देखने को मिल सकता है दूसरा लेवल। ये रहा मेरा निफ्टी फिफ्टी का व्यू कि क्या देखने को आपको मिल सकता है। इस लेवल के आसपास से प्रॉपर सेलिंग देखने को मिल सकती है कहीं ना कहीं फर्स्ट लेवल, और ये रहा दूसरा लेवल। तो आपको कल वेट करना है मार्केट के अंदर 21,640 50 के अराउंड है मार्केट, तो वहाँ से एक अच्छी खासी हम पुट साइड की ट्रेड ले सकते हैं, पोजीशन बना सकते हैं डाउन साइड की। और मार्केट अगर यही इसी ट्रेड लाइन के ऊपर क्लोजिंग दे के अच्छा खासा इस लेवल पे टाइम स्पेंड कर रहा है, उसका मतलब है कहीं ना कहीं यहाँ से मार्केट ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रहा है और अच्छा खासा एक ट्रेंड रिवर्सल यहाँ पे देखने को मिल सकता है, जो कि अभी मैं बात करूँ निफ्टी फिफ्टी का देखिए ग्राफ और बैंक निफ्टी का ग्राफ देखिए, दोनों सेम लग रहा है और दोनों के अंदर एक अच्छी खासी ट्रेड लाइन पे मार्केट ने क्लोजिंग दी है और यहाँ से कहीं ना कहीं सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो बस आपको दोनों मार्केट के अंदर दोनों चार्ट्स को कंपेरिजन करना है। जैसे ही मार्केट के अंदर निफ्टी फिफ्टी में सेलिंग स्टार्ट हो जाए या फिर बैंक निफ्टी के अंदर सेलिंग स्टार्ट हो जाए तो आपको दोनों के अंदर फॉलो करना है सेम प्रोसेस, अच्छा खासा लेवल्स को लेवल्स को देखकर प्रॉफिट्स बनाने हैं। चलिए मिलते हैं इसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट informative video के साथ। तब तक वीडियो को लाइक, वीडियो को शेयर कर दीजिए।